Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN। आज हम इस वीडियो में आपको चौंसठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा के रिजल्ट, पैंसठवीं बीपीएससी की मुख्य परीक्षा के फॉर्म, छियासठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा सॉरी छियासठवीं बीपीएससी की नोटिफिकेशन, एई के रिजल्ट और एपीओ और जो जुडिशरी के एग्जाम हैं उसके प्रीलिम्स के डेट को लेकर जो संचय बनी हुई है उसके रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन साझा करूंगा। ये जो इन्फॉर्मेशन है वो तीन स्रोतों से कलेक्ट की गई है। पहला स्रोत है बीपीएससी के चेयरमैन शिशिर सिन्हा का ट्विटर अकाउंट। दूसरा सोर्स है हमारा अमरेंद्र कुमार के द्वारा विभिन्न समाचार पत्रों को दिए गए बाइट्स, यानी जो उन्होंने समाचार पत्रों को जानकारी दी है। और तीसरा जो हमारे एक जानकार बीपीएससी में असिस्टेंट हैं, उन तीनों ही स्रोतों को मिलाकर हमने आपके लिए जानकारी इकट्ठा की है। तो पहला नंबर आपको बता दूं कि चौंसठवीं बीपीएससी का जो मूल्यांकन कार्य रुका हुआ था वो कार्य पुनः आरंभ कर दिया गया है 21 अप्रैल से। आप सभी को ज्ञात होगा कि बिहार में 21 अप्रैल से बहुत सारे ऑफिस खोल दिए गए हैं। उसी के वजह से बीपीएससी का जो ऑफिस है वो भी खुल गया है और जो मूल्यांकन कार्य है, एवोल्यूशन का कार्य है, वो शुरू कर दिया गया है। समाचार पत्रों में भी इसके रिगार्डिंग न्यूज पब्लिश हुई है जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ कि चौंसठवीं बीपीएससी का मूल्यांकन कार्य शुरू कर दिया गया है। जो सैनिट जो इवैल्यूएशन सेंटर बनाया गया है उसको पूरी तरह से सैनिटाइज कर दिया गया है। शिक्षकों को आने जाने में दिक्कत ना हो इसके लिए स्पेशल वाहन की व्यवस्था की गई है। उनके लिए उनके लिए मास्क और सैनिटाइजर सारे शिक्षकों को उपलब्ध कराए गए हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का कॉपी का मूल्यांकन समय पालन किया जाए इसके लिए भी मूल्यांकन हॉल को शिक्षकों की समय संख्या सीमित कर दी गई है। बीपीएससी के चेयरमैन ने कहा है कि अगर मई के पूरे महीने में उन्हें किसी भी तरीके का कोरोना संकट के कारण व्यवधान की उत्पन्न स्थिति उत्पन्न न हुई और कार्य करने का मौका मिला तो बीपीएससी चौंसठवीं बीपीएससी का रिजल्ट जो है मई के आखिरी सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ उन्होंने पैंसठवीं बीपीएससी के बारे में भी कहा है कि पैंसठवीं बीपीएससी के जो मुख्य परीक्षा के फॉर्म हैं वो या तो अप्रैल के लास्ट यानी कि छब्बीस सत्ताईस अप्रैल से या मई के प्रथम सप्ताह में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर यानी बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। जो भी सफल अभ्यर्थी हैं वेबसाइट के थ्रू अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं।
चेयरमैन का कहना है कि बीपीएससी की जो पैंसठवीं बीपीएससी है उसके मुख्य परीक्षा हम प्रयास करेंगे कि निर्धारित समय से कम से कम विलंब हो, यानी आप मान के चलो कि निर्धारित समय जून था, यानी कि जुलाई से अगस्त तक परीक्षा आयोजित करा ली जाएगी अगर कोई खास व्यवधान उत्पन्न नहीं होता है। आप इस दौरान एकदम ये मान के ना चले कि सारे काम बंद हैं, कोई परीक्षाएँ नहीं होंगी। आप देख सकते हो, अगर आप जानकारी रखते हो दूस, दूसरे पीसीएस के बारे में, तो यूपी पीसीएस ने 2020 का फॉर्म, प्रीलिम्स का फॉर्म जारी कर दिया है, यानी कि कार्य सब आयोग अपने कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा जहाँ तक छियासठवीं बीपीएससी की बात है, तो छियासठवीं बीपीएससी के बारे में हमने जब जो हमारे असिस्टेंट एक जानकार हैं वहाँ उनसे पूछा तो कहा गया कि आयोग की प्रायोरिटी पे पहले चौंसठवीं और पैंसठवीं बीपीएससी है, छियासठवीं बीपीएससी में थोड़ा विलंब होगा। इसका नोटिफिकेशन अगर सब सही रहता है, यानी कि सारे कार्य सामान्य गति से चलते हैं, व्यवधान उत्पन्न नहीं होता है, तो जून के आखिरी सप्ताह में छियासठवीं बीपीएससी का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अब रही बात एई के रिजल्ट के रिगार्डिंग, तो एई के रिजल्ट के रिगार्डिंग मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसका जो रिजल्ट है वो कोर्ट के डिसीजन पे डिपेंड करेगा। मैं आप इसके रिगार्डिंग शिशिर सिन्हा ने ट्विटर के माध्यम से भी जानकारी दी थी, वो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। ये जानकारी मैं आपको पिछले वीडियो में भी दे चुका था, फिर बता दे रहा हूँ कि regarding the AE result, learned advocate general has already taken up the matter with the honourable court. For any latest update you are free to get touch with him. और इन्होंने अगले ट्वीट में कहा था, I have personally requested learned advocate general to request the honourable court to take up the matter related to AE result through video conference. यानी कि जो एई का रिजल्ट है वो कोर्ट के डिसीजन पर निर्भर करेगा। अब बात रही एपीओ और जुडिशरी के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, ऑलरेडी लॉकडाउन के कारण एक जो जुडिशरी का फॉर्म है उसमें एक कंडीशन होती है कि आपको एक नंबर डालना होता है और वो आपको नंबर आपके कॉलेज से मिलते हैं। अभी सारे कॉलेज बंद थे, इसलिए इसके डेट को एक्सटेंड किया गया, क्योंकि लॉकडाउन फिर से बढ़ गया था, तो यानी इसके डेट को फिर से एक्सटेंड किया जाएगा। यानी दोनों ही परीक्षाएं आप मान के चलिए कि एक से दो महीने लगभग विलंब होंगी। यानी मई में जो एग्ज़ाम होने वाले थे, अब ज़्यादातर उम्मीद है कि वो एग्ज़ाम जुलाई के प्रथम सप्ताह में या द्वितीय सप्ताह में आयोजित किए जाएंगे। तो ये रहे पांचों एग्ज़ाम के रिगार्डिंग एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन।
आप पैंसठवीं बीपीएससी को लेकर जो भी लोग सफल हो गए हैं, जिनका रिजल्ट आ चुका है, वो इंतज़ार ना करें। हमारे चैनल पे भी वंदना मैम के द्वारा चौंसठवीं बीपीएससी के टाइम में बहुत सारे वीडियो बनाए गए थे, साइंस टेक के संबंधित, बिहार में कास्ट एंड पॉलिटिक्स को लेकर, हिस्ट्री में मौर्य कला और आपका जो पटना कलम है, इस सारे संबंधित वीडियोज उपलब्ध हैं। उन वीडियोज को आप देखें, जो आपके पास बेसिक बुक उपलब्ध हैं उनको पढ़ें। पैंसठवीं बीपीएससी के नाम से हमने एक सीरीज ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है। प्लेलिस्ट में एक 65th bpsc mains के नाम से एक प्लेलिस्ट भी बना दिया है, उसमें आप जाकर वीडियोज़ को देख सकते हैं। जितने भी करंट अपडेट हैं उसको आप एक फ़ाइल बनाकर और पेपर वाइज बनाकर, मतलब paper one, paper two, paper one में तीन खंड हैं, तो जो करंट अफेयर्स वाला खंड है, पॉलिटी वाले खंड हैं, आईआर के खंड हैं, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, इन सबसे संबंधित जो करंट में जितने भी इशूज हो रहे हैं उनकी एक आप लिस्ट बनाते जाएं। हमने भी कुछ तैयार किया था जो आपके साथ साझा करूंगा, और उससे संबंधित आप दो से चार पेज में उस टॉपिक के रिगार्डिंग अपडेट करते जाएं। ये चीज़ आपको जब मुख्य परीक्षा नज़दीक आ जाएगी तो आपके काफ़ी काम आएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके द्वारा वीडियो क्वालिटी को लेकर बार-बार कमेंट आते हैं कि सर क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही है। अभी जब ये लॉकडाउन वाली सिचुएशन ख़त्म हो जा रही है तो इस रिगार्डिंग भी हम प्रयास करेंगे कि अब आपको आगे से जो भी वीडियो मिले उसमें कम से कम इतनी क्वालिटी रहे कि आप जो पीडीएफ आपको दिखाया जा रहा है वो आप अच्छे से देख सकें। धन्यवाद।